क्यों मनाया जाता है नेशनल मून दिवस हर साल 20 जुलाई को राश्ट्रिय चांद दिवस मनाया जाता है इतिहास के पिन्ने पल्टे तो 20 जुलाई 1979 को अपोलो 11 मिशन के तहट अंत्रिक्षात्री नील आमस्ट्रोंग ने पहली बार चांद पर कदम रखा था इस से पहले भी नील जैमिनी मिशन के तहट अंतरिक्ष की यात्रा कर चुके थे इस उपलक्षे पर हर साल 20 जुलाई को राश्ट्रिय चांद दिवस मनाया जाता है नील आरमस्ट्रोंग ने इस दिन चांद की सतह पर धाई घंटे बिताय थे और इसी दिन अमरीका चांद पर आदमी को उतारने वाला दुनिया का पहला देश बना चांद दिवस मनाने का मुख्य उद्धेश न केवल नील आरमस्ट्रोंग और उनके सातियों के प्रती सम्मान प्रकट करना है बलकि विग्यान के प्रती लोगों को जागरूप करना है नील आम्स्ट्रोंग इस मिशन के कमांडर थे जबकि उनका साथी पाइलट बजेलरिन चांद पर सफल कदम रखने वाले दूसरे व्यक्ति बने इसके अलावा माइकल कॉलिंस भी यात्रा में थे लेकिन वह चंद्रायान से बाहर नहीं निकले थे और चांद की परिक्रमा करते रहे थे इस उपलब्धी के लिए वर्ष 1978 में नील आम्स्ट्रोंग को स्पेस मेडल ओफ ओनर से सम्मानित किया गया था ऐसा कहा जाता है कि चंद्रमा से लोटने के नील आम्स्ट्रोंग और उनके साथियों को 18 दिनों तक क्वारंटीन रखा गया था इस दौरान यह टेस्ट किया गया कि कहीं उन्हें कोई बीमारी तो नहीं हो गई है